आयोध्या में भगवान राम का भव्य मंदिर अबाकाल लेने लगा है मंदिर देके पर्थम चरण का कार दिसंबर 2023 में पूरा होगा और जनवरी 2024 में भगवान नाम अपने भव्य मंदिर में विराचमान होंगे ऐसे में प्रते दिन लाखों की संख्या में स्रिध्धालू अपने आराध्य के दर्सन पूजन कर रहे है मंदिर निर्माल के साथ स्रिध्धालू बढ़ चल कर भगवान राम लला के बंढ़ है निर्माला धीन मंदिर में दान भी दे रहे है आज हम आपको इस रिपोर्ट में बताएंगे राम मंदिर से जुड़ी एक ऐसी जानकारी जिसे जानकर आपके भी हो सुड़ जाएंगे स्री राम जनम्भूम तीर्त छेत ट्रस्ट ने बीते दिनों एक निधी समर्पना भिहान चलाया था जिसमें राम भगतों ने बढ़ चल कर करोणों रुपए राम लला के बंढ़ है निर्माणा धीन मंदिर में दान दिया था हाला कि तीर्त छेत ट्रस्ट के मताबिका युद्या में बंढ़ है भगवान राम के भब मंदिर निर्माण में लगभग अठारा सो करोण रुपए खर्च आ रहा है बाव जूदिस के राम मंदिर ट्रस्ट के पास इतना पैसा है कि बीस वर्सों तक किसी से मांगने की जरूरत नहीं हुई आईसा हम नहीं आईसा तीर्त छेत ट्रस्ट के महासची चंपत राय करें प्रारंब होने के अवसर की बाट है मार्च दो हुजार पीज और जन्वरी दो हुजार इक्टिस में जब देश में एक अभ्यान शुरू हुआ घर घर जाने का और वो अभ्यान 40 दिन का अभ्यान था अभ्यान समाप्ति के बाद ऐसा लगा कि महराची ने एक साल पहले कहा था चिंटा ना करना तो अब ऐसा लगता कि शट बीज साल तक भी धन मांगना नहीं पड़ेगा मैं तो सवाल नहीं था मैं धन के लिए गया नहीं था मैं तो ऐसी गया था जाता रहता था तो करते चिंटा ना करना अफ्या आता जाओगा ऐसी